महाराश्टर के मुख्य मंत्री बानिये उत्व साहब जी धाध्रे के अमहन पर जिसमें उन्होंने कहा है कि शिप सहना की राजबीती जमीनी तौर पर राजबीती के साथ जुपते हुए और जन मुद्दो को उठाते हुए शिप सहना तमाम राज्यों के अंदर चुनाव देगी इसी तड़ी को आगे बढ़ाते हुए बारक दर्शन से शिप सहना जमू कश्मीर में अगामी विदान सबा चवावों के लिए कमर कस्ली है शिप सहना जमू कश्मीर जमू कश्मीर की तमाम विदान सबा सीटों पर अपने पढ़्याशी खड़े करेगी जिसके राज्यों के अंदर जन मुद्दों को जमीनी तोर पर उठाते हुए जन्ता की जमीनी राजनीती तरफ उनमुक करते हुए हर राज्ये के अंदर चुनाव लड़ेगी इसी कड़ी के अंदर पार्टी के राश्ट्रिय सचिप आदर्नी है अनिल दिसाई साहब जी के पत्याशी उतारेगी देखिए शिव सेना जम्मु कुश्मीर इकाई लगातार जन मुद्दों को उठा रही है लगातार जन्ता की सेवा के लिए अगरसर है जम्मु कुश्मीर की अगर हम बात करें तो जम्मु कुश्मीर में भाजापा समेथ तमाम पार्टीयों ने जन्त बाईयों को भी अभी वहाँ पर वापिस कश्मीर के अंदर बसाना संबब नहीं बनाया जा सका बस्टाचार और विरोजगारी की बात करें महंगाई की बात करें तो इस सम्मु कश्मीर के अंदर ये तीनों चीजे चरम पर हैं दैनिक वेतन भोगी लगातार सडकों पर उतर नोकर शाही की बात करें तो नोकर शाही इस समय मनमाने पर उतारू है देख महाराजा गुलाब सिंग की जो डोगरा रियासती उसको सोची समझी साजिश के तहत हमारी पहचान को खतम करने की एक साजिश रची जा रही है मानिए बाला साथ ठागरे जी ने तमाम शिव सैनिको को 80% समाय सेवा और 20% राजनीती के निर्देश दिये थे और अब मैं मानता हूं कि समय आ चुका है कि 80% के साथ 20% को भी अंजाम में लाया जाए यही हमारा कहना था कि हम आने अजामी विदान सभा चुनावों में अब शिव सैना हर सीट से अपने परतियाशी उतारेगी ज जय हिंद जय भारत जय जो